जय हिंद दोस्तों, आज हम आपके लिए इस मंथ यानी कि अक्टूबर के मोस्ट इंपोर्टेंट ट्रेंडिंग क्वेश्चन लेकर आए हैं। दोस्तों इस वीडियो में हमने सभी सिलेक्टेड क्वेश्चन ही डाले हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक और ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर वन, सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार यानी कि नेशनल फिल्म अवार्ड 2021 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता यानी कि एक्टर का खिताब किसे मिला है? तो दोस्तों सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मनोज बाजपेयी और धनुष को मिला है, यानी कि इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। दोस्तों चलिए अब राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार से जुड़ी इंपॉर्टेंट बातें जान लेते हैं। तो दोस्तों सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में मनोज वाजपेयी की फिल्म भोंसले के लिए और धनुष को असुर के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब मिला है। और दोस्तों इस, इस बार राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का award lion of the Arabian sea को मिला है और मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का खिताब सिक्किम को मिला है और सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का खिताब छिछोरे को और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री यानी कि एक्ट्रेस का खिताब कंगना रनौत को मिला है और इक्यानवा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार रजनीकांत को मिला है। चलिए अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में से किसने अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स में 2021 का नोबेल मेमोरियल पुरस्कार जीता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा डेविड कार्ड, गोइडो इम्बेंस और जोशुआ एंग्रिस्टो को, यानी कि इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर थ्री, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद यानी कि United Nation Human Rights Council में हाल ही में कौन सी बार भारत सदस्य बना है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा छठवीं बार। और दोस्तों संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसका स्थापना 15 मार्च 2006 को हुआ था और इसका अध्यक्ष यानी कि हेड नजहत शमीम है। क्वेश्चन नंबर फोर, चीन और किस देश के बीच जापान सागर में संयुक्त सागर 2021 नौसैनिक अभ्यास का आयोजन किया गया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी रूस। दोस्तों चीन और रूस के बीच जापान सागर में संयुक्त सागर 2021 में नौसैनिक अभ्यास का आयोजन किया गया है। और दोस्तों ये संयुक्त नौसैनिक अभ्यास 14 अक्टूबर से 17 अक्टूबर तक जापान के सागर में रूस के पीटर द ग्रेट गल्फ में हो रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से किसे 25 अक्टूबर 2021 को नई दिल्ली में सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में 2019 के लिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार मिला? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी रजनीकांत को। दोस्तों सुपरस्टार रजनीकांत को उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने इक्यानवा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक यानी कि ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स 2021 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो दोस्तों ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स में भारत का स्थान इकहत्तरवां है। और दोस्तों भारत इसमें 113 देश में इकहत्तरवें स्थान पर रहा है। और दोस्तों इसी महीने ग्लोबल हंगर इंडेक्स जारी किया गया, जिसमें भारत का स्थान 101 है। क्वेश्चन नंबर सेवन, भारतीय वायुसेना दिवस यानी कि इंडियन एयरफोर्स डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा 8 अक्टूबर को। दोस्तों 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। और दोस्तों वायुसेना के प्रमुख air chief marshal R K S Bhadauria हैं और भारतीय थल सेना के प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे और भारतीय नौसेना के प्रमुख एडमिरल करमबीर सिंह हैं। आप इन सभी को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने 6 अक्टूबर 2021 को दुनिया की पहली किस वैक्सीन के बच्चों पर व्यापक इस्तेमाल की सिफारिश की है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा मलेरिया की। और दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि मलेरिया से एक वर्ष में दुनिया भर में 4 लाख से भी ज़्यादा मौतें होती है। और दोस्तों डब्ल्यू एच ओ के वर्तमान हेड टेड्रोस अधानोम हैं और इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसका स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुआ था। क्वेश्चन नंबर नाइन, हिंदी एवं गुजराती की 300 फिल्में और रामायण में रावण का किरदार निभाने वाले किस कलाकार का बयासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा अरविंद त्रिवेदी का। दोस्तों अरविंद त्रिवेदी ही थे जो रामायण में रावण का रोल कर रहे थे। और आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि आप में से किस किस ने रामायण देखी है। क्वेश्चन नंबर टेन, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का कौन सा संस्करण हाल ही में गोवा में आयोजित करने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा बावनवा संस्करण। दोस्तों भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का बावनवा संस्करण गोवा में आयोजित करने की घोषणा की गई है। और दोस्तों आप यहाँ इंडियन मैप में गोवा को देख सकते हैं। दोस्तों गोवा भारत का सबसे छोटा राज्य है और इसकी राजधानी पणजी है और इसके मुख्यमंत्री यानी कि चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंती है।
क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाल ही में समाचारों में देखा गया मेलियोडोसिस ब्लैंक है। तो दोस्तों ये पूछ रहा है कि मेलियोडोसिस क्या है। तो दोस्तों मेलियोडोसिस एक प्रकार का संक्रामक रोग है जो मेनली दक्षिण पूर्व एशिया और उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में व्यापक रूप से पाया जा रहा है। और दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस वीडियो में हमने सभी मोस्ट important क्वेश्चन ही डाले हैं जो जिनकी आपके एग्जाम में पूछने की संभावना बहुत अधिक है, इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। और अगर आपको इस वीडियो में किसी भी क्वेश्चन में कोई भी टर्म समझ में नहीं आ रहा होगा तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न में से किस देश ने दुनिया की पहली सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन लॉन्च की? तो दोस्तों जर्मनी ने दुनिया की पहली सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन लॉन्च की है। और दोस्तों जर्मनी ने अपने शहर हैमबर्ग में इसकी शुरुआत सबसे पहले की। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ की एक रिपोर्ट के अनुसार वायु प्रदूषण यानी कि एयर पॉल्यूशन से दुनिया भर में प्रति मिनट यानी कि एक मिनट में कितने लोगों की मौत हो रही है? तो दोस्तों डब्ल्यू एच ओ ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसके अनुसार एक मिनट में दुनिया भर में वायु प्रदूषण के चलते कुल तेरह लोगों की मौत हो रही है। दोस्तों ये आंकड़े डरावने हैं क्योंकि एक मिनट में तेरह लोगों की मौत यानी कि एक घंटे में कुल सात सौ से आठ सौ लोगों की मौत वायु प्रदूषण के चलते हो रही है। दोस्तों ये आंकड़े सच में डरावने हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी यानी कि आई ई ए ने हाल ही में किस देश को एजेंसी का पूर्वकालिक सदस्य बनने के लिए आमंत्रित किया है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने भारत को हाल ही में यानी कि अक्टूबर में एजेंसी का पूर्वकालिक सदस्य बनने के लिए आमंत्रित किया। और दोस्तों भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा ऊर्जा उपभोक्ता देश है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने विवादास्पद विवाह संशोधन बिल 2021 को वापस ले लिया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा राजस्थान ने। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस यानी कि इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस को 11 अक्टूबर को मनाया जाता है। और दोस्तों इसे पहली बार 2012 में मनाया गया। Question number seventeen, NatWest group द्वारा स्थापित अर्थ गार्जियन अवार्ड को किस टाइगर फाउंडेशन ने जीता है? तो दोस्तों नेटवेस्ट ग्रुप के द्वारा स्थापित किया गया अर्थ गार्जियन अवार्ड को परम्बिकुलम टाइगर कंजर्वेशन फाउंडेशन ने जीता है।
क्वेश्चन नंबर एटीन, किस देश ने कच्चे तेल की खरीद के भुगतान के लिए भारत से 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर की क्रेडिट लाइन मांगी है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा श्रीलंका। दोस्तों श्रीलंका ने भारत से 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर कच्चे तेल की क्रेडिट लाइन के लिए मांगे हैं। और दोस्तों श्रीलंका की राजधानी यानी कि कैपिटल श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे है और इसके प्रेसिडेंट गोटबाया राजपक्षे है और इसकी मुद्रा यानी कि करेंसी श्रीलंकाई रुपया है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्नलिखित में से कौन अंतरिक्ष में जाने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति बन गए हैं? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा William Shatner. Question number twenty, हाल ही में किस देश ने अपना नया शिक्षा कानून पारित किया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा चीन ने। दोस्तों चीन ने हाल ही में अपने देश का नया शिक्षा कानून पारित किया। और दोस्तों चीन की राजधानी बीजिंग है और इसके राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट श्री जिनपिंग है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, मालदीव ने माले में नेशनल फुटबॉल स्टेडियम में 16 अक्टूबर 2021 को आयोजित 2021 साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन यानी कि एस ए एफ एफ चैंपियनशिप का फाइनल खिताब किस देश ने जीता? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा भारत ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, विश्व दृष्टि दिवस यानी कि वर्ल्ड साइट डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व दृष्टि दिवस चौदह अक्टूबर को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, प्रधानमंत्री कार्यालय यानी कि पीएमओ में निम्न में से किसे नया संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों पीएमओ का नया संयुक्त सचिव मीरा मोहंती को नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्न में से किसने राष्ट्रीय रोजगार नीति के लिए पैनल गठित करने की योजना बनाई है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा केंद्र सरकार ने। दोस्तों केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय रोजगार नीति के लिए एक पैनल गठित करने की योजना बनाई है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, नमूना पंजीकरण प्रणाली के द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार भारत में शिशु मृत्यु दर गिरकर कितनी हो गई है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी तीस। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित में से किसे बावनवे भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में Satyajit Ray life time achievement award से सम्मानित किया जाएगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा option number A Martin Scorsese को।
क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित में से किस फिल्म को ऑस्कर 2022 में भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में घोषित किया गया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा option number C Kunj Girl. Question number 28, भारतीय मूल की अनीता आनंद हाल ही में किस देश की नई रक्षा मंत्री यानी कि डिफेंस मिनिस्टर बनी है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा कनाडा की। क्वेश्चन नंबर 29, कल्याण कुमार को हाल ही में किस बैंक का नया कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों कल्याण कुमार पंजाब नेशनल बैंक के नए कार्यकारी निदेशक नियुक्त हुए हैं। और दोस्तों पंजाब नेशनल बैंक का मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसका स्थापना 19 मई अठारह सौ चौरानवे को लाहौर पाकिस्तान में हुआ था। और इसके सीईओ यानी कि chief executive officer S S Mallikarjun Rao हैं। Question number 30, T twenty cricket में 400 छक्के मारने वाले भारत के पहले खिलाड़ी एवं दुनिया के सातवें बल्लेबाज निम्न में से कौन बन गए हैं? तो दोस्तों इसका आंसर होगा Rohit Sharma. Question number 31, विश्व शिक्षक दिवस यानी कि वर्ल्ड टीचर डे निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों वर्ल्ड टीचर डे को 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 32, निम्न में से किस अंतरिक्ष एजेंसी ने हाल ही में पहली बार हमारी आकाशगंगा के बाहर एक ग्रह का पता लगाया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा नासा ने। दोस्तों नासा यानी कि national aeronautics and space administration जो कि अमेरिका का एक सरकारी संस्था है, इसने हमारी गैलेक्सी यानी कि मिल्की वे से बाहर एक ग्रह का पता लगाया है। और दोस्तों ये ऐसा करने वाला दुनिया का पहला स्पेस एजेंसी है। Question number 33, national sports award committee ने नीरज चोपड़ा सहित कितने खिलाड़ियों का नाम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2021 के लिए प्रस्तावित किया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा 11 खिलाड़ियों का नाम। क्वेश्चन नंबर 34, खनन और इस्पात क्षेत्र में सहयोग करने के लिए भारत और किस देश ने हाल ही में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी रूस ने। क्वेश्चन नंबर 35, रामनाथ कोविंद ने जस्टिस राजेश बिंदल को किस हाई कोर्ट का नया मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा इलाहाबाद हाई कोर्ट का। दोस्तों इलाहाबाद हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश जस्टिस राजेश बिंदल नियुक्त हुए हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक फसल जलाने से संबंधित उत्सर्जन में कौन सा देश पहले स्थान पर है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा भारत। दोस्तों ब्लू स्काई एनालिटिक्स के द्वारा हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसके मुताबिक फसल जलाने से संबंधित उत्सर्जन में भारत का स्थान पहला है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्नलिखित में से किसने बृहस्पति के बर्फीले चंद्रमा यूरोपा में लगातार जल में वाष्प की उपस्थिति का खुलासा किया है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा option number B, Hubble space telescope वेधशाला ने। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्नलिखित में से कौन नॉर्वे के प्रधानमंत्री यानी कि प्राइम मिनिस्टर बने हैं? तो दोस्तों नॉर्वे के नए प्रधानमंत्री जोनास गहर स्टोर बने हैं। और दोस्तों आप नॉर्वे को इस मैप में देख सकते हैं और नॉर्वे की राजधानी यानी कि कैपिटल ओस्लो है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, निम्न में से किस संगठन और अन्य एजेंसी के द्वारा जारी रिपोर्ट के मुताबिक अफ्रीका के ग्लेशियर जल्द ही गायब हो जाएंगे? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विश्व मौसम विज्ञान संगठन। दोस्तों विश्व मौसम विज्ञान संगठन और अन्य एजेंसियों ने मिलकर एक रिपोर्ट जारी किया है जिसमें बताया गया है कि अफ्रीका के दुर्लभ ग्लेशियर करीब दो दशकों में ही गायब हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, निम्न में से किस आयोग ने हाल ही में भारत का ऊर्जा मानचित्र यानी कि एनर्जी मैप पेश किया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, नीति आयोग। दोस्तों नीति आयोग ने अक्टूबर में भारत का ऊर्जा मैप पेश किया है।